हेलो एस्क्लेपियस फैमिली, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप हमेशा की तरह अच्छे और स्वस्थ होंगे और मैं कामना भी यही करता हूँ कि आप हमेशा अच्छे और स्वस्थ रहें। मैं विकी अपने चैनल Bhagyaindra wellness center में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप लोग थंबनेल में देख चुके हैं कि मैं AWPL के stondoc ras के बारे में बात करने वाला हूं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो में AWPL का stondoc ras से संबंधित वो सारी जानकारी दूंगा, जैसे stondoc ras क्या है, stondoc ras के फ़ायदे क्या है, stondoc ras के उपयोग करने की विधि क्या है, stondoc ras के इस्तेमाल के दौरान हमें परहेज क्या करना है, stondoc ras के कंपोजिशंस क्या है, stondoc ras के प्राइसेज क्या है।
तो चलिए शुरू करते हैं।
बात करते हैं stondoc ras के बारे में। stondoc ras जो है AWPL का एक हर्बल प्रोडक्ट है जो भारत सरकार के आयुष मंत्रालय द्वारा अप्रूव भी है। stondoc ras के नाम से ही पता चलता है स्टोन, स्टोन मतलब पत्थर। पत्थर शरीर के तो गॉल ब्लैडर में होता है या तो किडनी में होता है। मैं यहाँ बात कर रहा हूँ kidney stone के बारे में। ये किडनी से जुड़ी वो सारी समस्याओं को ठीक करने में मदद करता है अगर आप stondoc ras का इस्तेमाल करते हैं तो। तो फ़ायदे बताने के पहले मैं ये बताना चाहूँगा हमारे किडनी में स्टोन कैसे होता है। तो पहला जो है वो है सुबह का ब्रेकफास्ट को स्किप करना, दूसरा जो है पानी का सेवन नहीं करना, तीसरा जो है रिक्वायरमेंट से ज़्यादा प्रोटीन का अपने खाने में इस्तेमाल करना। ये कारण है जो ये सारी चीज़ मिलकर एक क्रिस्टल का फॉर्म बनाते हैं और हमारे किडनी में स्टोन के रूप में जमा हो जाते हैं या गॉल ब्लैडर में होते हैं। बट मैं यहाँ पे kidney stone के बारे में बात कर रहा हूँ, मैं रिपीट करता हूँ, kidney stone के बारे में बात कर रहा हूँ। ये किडनी के स्टोन को ही गलाने में काम आता है। तो आइए बात करते हैं stondoc ras के इस्तेमाल से हमें फ़ायदे क्या-क्या हैं। फ़ायदे की बात करते हैं, तो ये किडनी के 5 से 10 एम एम तक के स्टोन को गलाने का क्षमता रखता है। ये किडनी को स्वस्थ रखने के साथ-साथ किडनी को सुचारू रूप से चलाने में मदद करता है। अरे किडनी का जो यूनिट होता है उसको नेफ्रॉन कहते हैं और ये नेफ्रॉन ही हमारे किडनी के फंक्शंस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल दिलाती है, जो यूरिनेशन में काम करती है, किडनी फंक्शंस में काम करती है। तो इसके फंक्शंस को भी मजबूत करने में मदद करता है, आपके किडनी के शेप और साइज को नियंत्रित करने में मदद करता है। मैं ये बता दूं कि हमारे AWPL के जितने भी प्रोडक्ट हैं वो सिर्फ एक बीमारी में काम नहीं आता। हम किसी एक पार्टिकुलर बीमारी के लिए AWPL product का यूज करते हैं, वो तो साथ-साथ किसी दूसरे चीज़ पे भी वो फ़ायदा करता है। तो stondoc ras kidney के हेल्थ को अच्छा करने के साथ-साथ ये हमारे शरीर के पाचन क्रिया को भी तंदुरुस्त रखने में मदद करता है, ब्लड प्यूरिफिकेशन में भी काम आता है और शरीर के अंदर को कमजोरी को दूर करके शक्ति प्रदान करने में भी काम आता है। पिंपल की समस्या है तो उसको भी ख़त्म करने में ये मदद करती है। हृदय रोग से संबंधित कोई समस्या है तो उसे भी ख़त्म करने में मदद करती है। बात करें कि stondoc ras को उपयोग में कैसे लेना है, तो सबसे पहले मैं ये बता दूं कि stondoc ras का बोतल खुलने के एक महीने के भीतर ही इसका आप उपयोग कर लें। कभी भी stondoc ras लेने से पहले आप stondoc ras के बोतल को अच्छी तरह हिलाएं। और stondoc ras लेने की विधि क्या है, तो आप इसे सुबह और शाम खाना खाने के एक घंटे बाद 25 से 30 एम एल आप ले सकते हैं।
कि हमें stondoc ras लेने के समय परहेज क्या करना है। सबसे पहले तो हमें खट्टा छोड़ना होगा, जैसे इमली, अचार, नींबू, चटनी इत्यादि। तीखे पदार्थ का सेवन कम करना होगा, जैसे मसालेदार और तेल युक्त खाना को कम करना होगा। ठंडे पेय पदार्थ जैसे कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम्स को नहीं खाना होगा और मीठे पेय पदार्थ को नहीं खाना है, जैसे जितने भी डेयरी स्वीट्स प्रोडक्ट्स हैं या पैकेज फूड है, नहीं खाना है। साथ ही साथ अपने जीवन में आप डेली कम से कम तीन से चार लीटर पानी पीने का आदत डालें और अपने खाने में सलाद को ऐड ज़रूर करें। अगर बात करें stondoc ras के Composition के बारे में तो मैं इसका डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। AWPL Stondoc ras का प्राइस भी एसपी और डीपी के फॉर्म में आता है, इसका डिटेल भी मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरे इस वीडियो से अच्छी जानकारी मिली हो। अगर आपको कुछ सुझाव या कमेंट देना है या किसी भी आपको पार्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बनवाना है तो आप मुझे कमेंट में अपना सुझाव या कमेंट ड्रॉप जरूर करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें। अभी तक मेरे चैनल Bhagyaindra wellness center को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जब भी मैं AWPL से संबंधित कोई भी वीडियो लेकर आऊँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। धन्यवाद।